गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम करने जा रहे हैं अपनी worksheet 59 subject maths class ninth, हमारी डेट 23 नवंबर के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। हम पढ़ रहे थे सर्कल्स के बारे में और सर्कल्स में हमने बहुत सारी थ्योरम्स करी। तो आज हमें एक और इम्पोर्टेंट थ्योरम करनी है पिछली वर्कशीट की तरह। ये वो पिछली वर्कशीट वाली थ्योरम क्या थी कि जो हमारा एंगल है, जैसे ये वाला एंगल है जो सेंटर पे बनता है किसी आर्क पे, तो उसी अगर उन्हीं दो पॉइंट्स, उन्हीं आर्क से कोई और किसी भी पॉइंट पर सर्कल पे कोई दूसरा एंगल बन रहा है तो वो उसका डबल होता है, ठीक है। ये पिछली बार हमने की थी। तो आज हम उसके अलावा एक और हम जो अपनी थ्योरम है वो कंप्लीट करेंगे। तो सबसे पहले रिवाइज कर लेते हैं। देखो हमने क्या लर्न किया था, the angle subtended by an arc at the centre is double the angle subtended by it at any point on the remaining part of the circle. जो बाकी हमारा सर्कल बच जाता है उस पे किसी भी पॉइंट पे कोई हमारा एंगल बन रहा है वो क्या होता है, तो जो सेंटर पे एंगल बन रहा है ये डबल होता है किसका, इस एंगल का, ठीक है। तो यहाँ पे जो पी ओ क्यू है, पी ओ क्यू ये वाला जो एंगल है वो डबल है किसका, पी ए क्यू का, ठीक है। सपोज मान लो हमने पी और क्यू को हमने ज्वाइन कर दिया और एक कोड बना ली, ये हमने कोड बना ली, ठीक है, यहाँ पर हमने कोड बना ली। तो जो पी ई क्यू है वो क्या है, उसको जो पी ए क्यू है, P A Q is also called the angle formed in the segment P A Q P. तो इसका मतलब हम कह सकते हैं कि जो पी ए क्यू है वो भी क्या है, एंगल जो बन रहा है कौन सी सेगमेंट पे, पी ए क्यू पी पे। पी ए क्यू पी कहाँ है, P A Q, P A Q P, ठीक है, ये बन गया। तो ये कंप्लीट इसके अंदर जो हमारा एंगल बन रहा है वो क्या है, पी ए क्यू। अब हम देखते हैं दूसरा point C, remaining part of the circle पे। ये हमने सी एक और पॉइंट ले लिया, इसी सेगमेंट पे है, देखो इसी सेगमेंट पे हमारा ये पॉइंट बी सी। तो हमारे पास क्या हुआ, जो पी ए पी ओ क्यू है, पी ओ क्यू है वो डबल होगा किसका, इसका भी डबल होगा, है ना, पी सी क्यू का भी डबल होगा। इसको हमने मान लिया फर्स्ट इक्वेशन। उसके बाद सेकेंड इक्वेशन किसको माना हमें, पी ए क्यू के भी डबल होगा, ये भी हमें पता है। जो ये पी ओ क्यू है ये किस किस के डबल होगा, एक तो ये इसके डबल होगा, ये मैंने लिखा है सेकंड पॉइंट पे, और इसके भी डबल होगा, ये मैंने लिखा है फर्स्ट पॉइंट पे। तो ये दो पॉइंट्स लिखे हैं। तो हम फर्स्ट और सेकंड पॉइंट से ये कंसिडर कर सकते हैं कि जो डबल है किसका, पी ए क्यू का, वो किसके इक्वल है, डबल है पी सी क्यू के। इनको आपस में हमने इक्वल रख दिया क्योंकि दोनों पी ओ क्यू के बराबर है, इसका मतलब ये भी दोनों क्या है, आपस में बराबर है, इक्वल है। तो मैंने इन दोनों को इक्वल रख लिया। अब यहाँ पे टू से टू कैंसिल हो गया, तो इसका मतलब ये एंगल और ये एंगल जो पी ए क्यू है और पी सी क्यू है, ये एंगल ए और सी ये क्या है, इक्वल है, ठीक है। तो इसका मतलब जो हमारी सेम सेगमेंट पे एंगल्स बन रहे हैं किसी भी पॉइंट पे सर्कल पे, वो भी क्या होते हैं, इक्वल होंगे, है ना। ये और ये एंगल्स भी क्या होंगे, इक्वल होंगे। तो we found that both angles on the circle at the base of P Q are equal in a segment made up of chord P Q, ठीक है। मतलब कहने का मतलब क्या है, दोनों एंगल सर्कल पे जिसका बेस क्या है पी क्यू, दोनों का बेस क्या है पी क्यू, वो इक्वल है सेगमेंट के अंदर जो एक कोड पी क्यू पे हमने बनाई है, ठीक है। अब देखो therefore angles in the segment of a circle are equal. अगली थ्योरम क्या है, बस ये छोटी सी है, angles in the same segment of a circle are equal. जो एंगल्स एक सेगमेंट में होते हैं, ये हमारी सेगमेंट है, इस पर जो भी एंगल्स आपके बनेंगे वो क्या होंगे, इक्वल होंगे। Angles in the same segment of a circle are equal. अब देखो यहाँ पर आपको देखना है इस फिगर में कोड एम एन है, ये फिगर आपको दिख रही है, इसमें कोड एम एन है जो कि डायमीटर, जो सर्कल को दो इक्वल सेगमेंट्स में डिवाइड करती है। एक सेगमेंट ये हो गई, एक सेगमेंट ये हो गई, दो इक्वल सेगमेंट्स में डिवाइड करती है। तो जो दो टू इक्वल सेगमेंट्स है इनको हम क्या बोल सकते हैं, सेमी सर्कल्स भी बोल सकते हैं, क्योंकि एक तरह से ये क्या है, सेमी सर्कल्स ही हैं। तो हमें मिला, वी फाउंड दैट जो एम ओ एन एंगल है, एम ओ एन ये वाला जो आपका एंगल है वो डबल है किसका, एम ए एन के। M A N, M A N क्या है, 90 डिग्री है, 90 डिग्री का डबल क्या होता है, 180, ये 180 डिग्री है, ये तो हमें साफ साफ दिख ही रहा है यहाँ से, है ना। तो angle subtended by an arc at the center is double the angle subtended by it at any point on the remaining part of the circle. इससे ये भी प्रूव होता है, ये देखो ये 90 था, इसका डबल हो गया 180 डिग्री, ये हमारी क्या थी, थ्योरम थी। तो जो 180 है वो क्या है, डबल है किसका, एम ए एन का, इसका डबल है। एम ए एन क्या है, 90 डिग्री है, 90 डिग्री का डबल है 180 डिग्री। तो हमें दूसरी प्रॉपर्टी मिली सर्कल की कि angle in a semi circle is right angle. ये भी हमें इसी प्रॉपर्टी से पता लगता है कि जो एंगल सेमी सर्कल के अंदर है वो क्या है, एक राइट एंगल है। अब देखो, अब हम चलते हैं हमारे एग्जाम्पल पे। एक एग्जाम्पल आपको दिया हुआ है किस तरह का क्वेश्चन आप पे बन सकते हैं इस थ्योरम पे। उसके बाद दो क्वेश्चन हमें जो खुद ट्राई करने हैं, प्रैक्टिस करने हैं। तो सबसे पहले हम सीख लेते हैं अपने एग्जाम्पल से। इस एग्जाम्पल में हमें दिया हुआ है कि जो पी क्यू आर है, पी क्यू आर ये जो एंगल है कितना है, 110 है। जहाँ पे जो पी क्यू आर है वो पॉइंट है सर्कल पे, पी क्यू आर क्या है, सर्कल पे पॉइंट है जिसका सेंटर क्या है, ओ है। तो आपको क्या निकालना है, एंगल ओ पी आर। ये जो एंगल है ओ पी आर, ये आपको एंगल, ये छोटा सा एंगल आपको निकालना है। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं जो P O P Q R है वो है वन वन जीरो, ठीक है, 110 है। तो आपको ये पता है आपकी थ्योरम से कि ये अगर 110 है तो यहाँ पर जो सेंटर पर जो आपका एंगल बनेगा क्या, P O R, P O R जो आपका ये एंगल बनेगा ये कितना बनेगा, इसका डबल हो जाएगा। 110 का डबल कितना हो जाएगा, 220, ठीक है। कैसे, क्योंकि हमारी थ्योरम है the angle subtended by an arc at the centre is double the angle subtended by it and any point on the remaining part of the circle, ठीक है। अब यहाँ से देखो जो आपका पी ओ आर है, पी ओ आर के अंदर एंगल 2 की बात कर रहे हैं हम, पहले एंगल 1 की बात कर रहे थे जो बाहर वाला था, ठीक है। अब एंगल 2 जो अंदर आपको दिख रहा है इसकी बात कर रहे हैं, एंगल 2 की। जो पी ओ आर आपका एंगल 2 है ये क्या होगा, पूरा ये 360 होता है, 360 में से हमने ये बाहर वाला निकाल लिया 220, ये माइनस कर दोगे तो आपका अंदर वाला एंगल निकल जाएगा ये, ठीक है। 360 में से मैंने 220 माइनस किया तो मेरा अंदर वाला एंगल आया 140 डिग्री, ठीक है।
तो 140 डिग्री आया तो अब हमें एंगल सम प्रॉपर्टी पता है हमारी ट्रायंगल की, जो तीनों एंगल्स होते हैं उनका सम कितना होता है 180। तो एक एंगल ये, दूसरा ये और तीसरा ये, इन तीनों का सम क्या होगा 180 होगा। तो हमने लिख लिया angle two plus angle three plus four is equals to one eighty। ये एंगल टू, ये है एंगल थ्री और ये है फोर। तो इन तीनों का सम क्या होता है 180 होता है। तो एंगल जो थ्री और फोर है, ये वाला एंगल है और ये वाला एंगल ये क्या है इक्वल होंगे। क्यों? क्योंकि ये दोनों क्या है रेडियस है, ये रेडियस इक्वल है, तो angle angle opposite to the equal sides of a triangle are equal. जो इक्वल साइड्स के सामने सामने के एंगल्स होते हैं वो इक्वल होते हैं, तो इसलिए जो एंगल थ्री है वो एंगल फोर के इक्वल होगा। तो मैंने फोर की जगह भी क्या लिख दिया, थ्री लिख दिया, क्योंकि ये इक्वल है। तो यहाँ से देखो मुझे क्या मिला, एंगल जो टू है, एंगल टू कितना है हमारा, एंगल टू है वन फोर्टी, ठीक है। तो एंगल टू की जगह मैं लिख देती हूँ वन फोर्टी। उसके बाद है आपका यहाँ पे टू, दो टाइम्स आपका क्या है एंगल थ्री है, जो किसके बराबर है वन एट्टी के बराबर है। तो जो आपका दो टू टाइम्स एंगल तीन वो किसके बराबर होगा वन एट्टी माइनस, ये इधर प्लस में इधर आके माइनस में हो जाएगा वन फोर्टी, कितना आया आपका फोर्टी आया, ठीक है। ये दो एंगल्स हैं रूट थ्री, ये जो आपके एंगल थ्री है ये दो एंगल्स है फोर्टी, तो एक एंगल कितना होगा रूट तीन कितना हो जाएगा, इसका आधा हो जाएगा, क्योंकि दो रूट तीन हमारा कितना आया है, इसके बाद मैं यहाँ ऊपर लिख रही हूँ फोर्टी आया है, ठीक है। तो यहाँ से जो एंगल थ्री है वो कितना हो गया फोर्टी डिवाइडेड बाई टू, कितना हो गया हमारा ट्वेंटी डिग्री, ठीक है। तो ये हो गया हमारा एंगल थ्री ट्वेंटी डिग्री, जो ओ पी आर हमें निकालना था, ये कितना हो गया ट्वेंटी डिग्री, ठीक है। तो ये हमारा एग्जाम्पल था। अब चलते हैं हमारे क्वेश्चंस पे। फर्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, आपको ये जो फिगर दिख रही है इस फिगर के अंदर आपको चार पॉइंट्स दिए हुए हैं ए बी सी डी, ठीक है। ए बी सी डी चार पॉइंट्स है सर्कल के अंदर। जो ए सी और बी डी है, ए सी बी डी इंटरसेक्ट करते हैं कहाँ पर, ई पॉइंट पर। इस तरीके से इंटरसेक्ट करते हैं। जो बी ई सी एंगल है, बी ई सी ये जो एंगल है ये कितना है वन थर्टी डिग्री है, और जो आपका एंगल ई सी डी है, ई सी डी ये जो आपका एंगल है ये कितना है ट्वेंटी डिग्री है, ठीक है। तो आपको क्या निकालना है B A C, B A C ये आपको निकालना है बी ए सी, ठीक है। तो कैसे निकालोगे देखो बेटा, सॉल्व करते हैं। निकालना क्या है आपको, बी ए सी निकालना है और गिवन क्या है आपको वन थर्टी और ये ट्वेंटी एंगल गिवन है। तो यहाँ से देखो सबसे पहले क्या करेंगे हम, हमें पता है कि जो बी ई सी और डी ई सी है, ध्यान से बोलो मैं ये इसको ई लिख लेना है, यहाँ पे आपको ई लिख लेना है। जो बी ई सी है, बी ई सी है और डी ई सी है, डी ई सी है, ये जो है ये कितना होगा वन एट्टी होगा, है ना, क्योंकि क्या है लीनियर पेयर है, स्ट्रेट लाइन पे जो आपके एंगल्स बनते हैं वो लीनियर पेयर है। तो ये वन थर्टी है, एक वन थर्टी है, तो दूसरा क्या हो जाएगा वन एट्टी में से वन थर्टी माइनस कर दो फिफ्टी डिग्री, ठीक है। तो ये क्या हो गया आपका फिफ्टी डिग्री हो गया, ठीक है। डी ई सी क्या हो गया आपका फिफ्टी डिग्री, यहाँ पर ई लिख लेना है आपको, फिफ्टी डिग्री हो गया। तो अब आपका क्या है ट्रायंगल डी ई सी में, अगर हम देखें ट्रायंगल डी ई सी, इस ट्रायंगल में देखें डी ई सी में, तो जो डी ई सी है तो यहाँ पे ये एंगल ई वाला और डी वाला एंगल ये और सी वाला एंगल ये, इन तीनों का सम क्या होगा 180 डिग्री, क्योंकि जो ट्रायंगल होता है उसके अंदर तीनों एंगल्स का सम क्या होता है 180 डिग्री होता है। तो वही हमने लिखा है क्या, यहाँ पे ये जो तीनों है इन तीनों का जो सम है वो क्या होगा 180 डिग्री होगा, ठीक है। तो इसके बाद यहाँ पे हमें पता है अभी अभी हमने ये एंगल निकाला था कितना 50 डिग्री, तो मैंने 50 रखा। ये एंगल गिवन है 20 डिग्री, मैंने 20 रखा। हमें निकालना क्या है, एंगल डी निकालना है, ई डी सी हमें निकालना है। तो क्या होगा देखो 50 प्लस 20 70 होता है, ई डी सी निकालना है तो ई डी सी प्लस में होगा इज इक्वल टू 180। तो यहाँ पे ये जो 70 है प्लस में इधर जाके तो माइनस में हो जाएगा, तो ई डी सी जो हमारा है 180 माइनस 70 110 आ जाएगा, ठीक है। तो हमें पता है यहाँ से जो ई डी सी है वो 110 आ गया, ठीक है। अब देखो ई डी सी आपका 110 आ गया, ये है ई डी सी, ये आपका 110 आ गया। तो ई डी सी जो है ये बी डी सी भी तो है ना, ये वही एंगल है बी डी सी। तो आपका जो बी डी सी है ये एंगल है, ये तो इस एंगल के इक्वल होगा, ये एंगल और ये एंगल इक्वल होगा, क्यों, क्योंकि angles in the same segment. तो देखो बी ए सी किसके इक्वल होगा, बी डी सी के, क्यों, angles in the same segment are equal. तो इसका मतलब जो हमारा बी ए सी है वो भी क्या होगा, 110 होगा। तो ये हो गया आपका सोल्यूशन नंबर वन, ठीक है। तो यहाँ से बेटा ये आपको डायग्राम बनाना है, सबसे पहले ध्यान रखना है डायग्राम, और ये ई पॉइंट आपको बना लेना है, इस डायग्राम में ई पॉइंट आपको बनाना है यहाँ, ठीक है। तो ये हो गया मेरा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का सोल्यूशन, ठीक है। तो ये पूरा आपको कर लेना है। उसके बाद हम चलते हैं हम अपने क्वेश्चन नंबर टू पे। क्वेश्चन नंबर टू देखो, सबसे पहले आपको ये क्वेश्चन लिखना है और ये फिगर बनानी है यहाँ से, ठीक है। ये दोनों काम आपको यहाँ से करने हैं। उसके बाद देखो यहाँ पे आपको दिया हुआ है कि जो ए बी सी है, ए बी सी है वो थ्री पॉइंट्स है एक सर्कल पे, जिसका सेंटर क्या है, ओ है। इस तरीके से कि जो बी ओ सी है वो कितना है, थर्टी डिग्री है, B O C thirty degree है, और ए ओ बी ये जो एंगल है आपका ये फिफ्टी डिग्री है। तो डी एक पॉइंट है सर्कल पे, किसी आर्क पे, बाहर वाली आर्क पे, other than A B C, A B C को छोड़ के, तो आपको ए डी सी निकालना है, ये एंगल आपको निकालना है। तो कैसे निकालोगे, सबसे पहले आपको क्वेश्चन लिखना है और अपना ये डायग्राम बनाना है। अब देखो सोल्यूशन इसका क्वेश्चन नंबर टू का। क्वेश्चन नंबर टू में देखो जो आपका ए ओ सी है वो किसके इक्वल होगा, ए ओ बी प्लस में बी ओ सी है ना, A O B plus B O C, इनको प्लस करो, fifty plus thirty, fifty plus thirty कितना होता है, एटी डिग्री होता है। अब हमने एक थ्योरम पढ़ी थी कि angle subtended by arc at the centre is double the angle between angle subtended by it at any other point. जो एंगल हमारा आर्क पे बन रहा है सेंटर पे, उसका डबल होता है कहीं पर भी हम पॉइंट बनाएं। तो देखो यहाँ से जो ए ओ सी है, ये जो आपका एंगल है ए ओ सी, वो किसका डबल हो जाएगा, इसका डबल हो जाएगा, ठीक है। ए डी, जो ए डी सी का है इसका डबल ये एंगल होगा। तो यहाँ से जो ए ओ सी है, ये है सॉरी ए ओ सी, ये वाला जो एंगल है आपका, ये वाला जो आपका एंगल है, ये क्या होगा? ये इसका डबल होता है, ठीक है? तो ये एंगल है जो ए ओ सी कितना 80 डिग्री, ये किसका डबल होता है? Two times of A D C इसका डबल होता है। तो यहाँ से 80 का अगर आधा कर दोगे तो आपका ए डी सी निकलाएगा 40 डिग्री, ठीक है? इतना छोटा सा ये आपका सिर्फ, ये आपका देखो, ये आपका आंसर नंबर टू। ये आपको लिखना है, पहले 80 निकाला आपने, उसके बाद थ्योरम लिखी और थ्योरम के बाद हमने सॉल्व कर दिया। तो सिंपली दो क्वेश्चंस आज आपकी वर्कशीट में गिवन थे। आई होप आपको अच्छे से दोनों क्वेश्चंस और पूरी वर्कशीट समझ में आ गई है। फिर भी कोई भी डाउट है पूरी वर्कशीट में तो कमेंट सेक्शन में आप मुझे ज़रूर बताएं, और अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you and have a great day.